हेलो एब्रीवान कैसे हो आप सब तो गाईजास तारीख हो चुकी है तीन जून दोजार दैस और हर रोज की तरह हमारी सामने आज भी IPL 2024 को लेकर इसके साथ ही IPL की सभी 10 की 10 टीमों को लेकर वर्टेश चैंपियंसिफ के रिगार्डिंग भी जितनी भी बड़ी और इंपोर्टेंट अब्डेट्स निकल कर आईए हों सभी को लेकर हम आपके सामने आ चुके हैं तो ऐसे मैं हमेशा की तरह काफी ज़्यादा इंफर्मेटिव काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग ये वीडियो हने वाली है और आप लोगों को इस वीडियो को देखना है बिलकुल लास तक लेकर इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं अगर आप लोग हमारी चैन की जो तीनु जर्सी आउट कि गई थी उसमें पहले तो हमने आप लोगों को स्क्रीन शॉट दिखाया था क्योंगी एडिडास ने एक वीडियो डालकर इस जर्सी को आउट किया था लेकिन अब इस जर्सी के ख्लोजर लुक भी हमें दिखाये गई है तो आप लोग स्क्री काफी अच्छे कलर के साथ इन जर्सी को बनाए गया है खासकर जो भारत की ट्रेनिंग केट है उसको देखकर भी आप लोग समझ पा रहे होंगे कि ट्रेनिंग केट जो है वो काफी ज्यादा वाइबरेंट है तो ऐसे में एडिडास की साइट से जो जर्सी है वो देखने मे को स्ट्राइक देदे क्योंकि सभी को लगा था कि शायद यह MST का आख्री IPL होने वाला है जिसके चलते जड़ेजा और CSK के बीच में काफी Misunderstandings बढ़ गई थी रिपोर्ट्स तो यहां तक निकल कर आ रही थी कि अगले साल रवींद्र जड़ेजा हमें चैने सुपर नि रिवाबा ने इस बात को कंफर्म कर दिया कि रवींद्र जड़ेजा CSK को छोड़ कर नहीं जाएंगे रिवाबा ने कहा भले ही जड़ेजा CSK के फैंस के साथ काफी जड़ेजा नहीं जाने वाले क्योंकि CSK ही उनकी एक पात्रा IPL टीम है और ऐसे में भले ही उनके इस बेलेंस बात को अपनी टीम में शामिल करेंगे इस पारी में पूरी डीटेल में एक वीडियो आप लोगों को आउट होते वे देखने को मिलने वाली है तो आप लोग उसके लिए चैनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को और कर लें इसके साथ ही आज शाम को हम इस पूरी की पूरी जो रिलीज लिस्ट हमारे पास निकल कर आई है उसको अपने टेलिग्राम चैनल पर अपलोड करतेंगे सिर्फ एक क्लिक से आप लोग उसको डाउनलोड करके चेक आउट कर सकतेंगे किसा IPR टीम ने कौन-कौन से प्लेयर्स को 49 साल हो चुकी है और ऐसे में जिस तरीके से इनकी एज बढ़ रही है काफी जादा डाउट्स निकल कर आ रहे थे कि क्या फाब डूपलेसी का आखरी IPL होने वाला है क्या RCB की टीम अगले साल किसी युवा कैपटन की तरफ रूख कर सकती है क्योंकि अब फाब डूपलेसी के मेगा उक्षन से पहले हो सकता है ये टीम अपनी टीम से निकाल दे लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है फाब डूपलेसी ने कंफर्म कर दिया है कि वो अगले साल यानि कि IPL 2024 में भी खेलने के लिए तयार है साथ अफरिका में दिये गए अपने इंटर्व्यू में फाब डूपलेसी ने बताया है कि वो IPL में रिटर्न करने के लिए वापस से तयार है क्योंकि अब वो बहुत ज़्यादा T20 क्रिकेट नहीं खेलते हैं जनरली वो क्रिकेट ही नहीं खेलते हैं सिर्फ वो T20 लीग में ही खेलते हैं तो ऐसे में पूरे साल वो काफी ज़्यादा प्रिपरेशन करते हैं जिम में काफी ज़्यादा पसीना भाते हैं काफी ज़्यादा अपनी फिटनेस के उपर काम करते हैं के कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके आप लोग बताना की या आप लोग फाब डूगलेसी को आरसीबी का कैपटन बनते वे देखना चाहते हैं या फिर नहीं फिलाल गाईज हम चलते हैं हमारे आज के दिन की अगली अपडेट जो की निकल कर आ रही है अंबाती राइडू की साइड से जहां पर अमबाती राइडू इस साल IPL 2023 से रिटायर हो गए थे लेकिन जाते जाते भी CSK के टीम को चैंपियन मिलाने में इनका एक बहुत बड़ा युगदान था क्योंकि इन्होंने ही वही शर्मा को अटेक करके CSK की टीम को टाइडल जितवाया था तो खेर अब राइडू की CSK के टीम में खेले गए काफी सारे नॉक्स की वज़ा से CSK के टीम चाहती है कि अमबाती राइडू इनके कोचिंग स्टाफ के तोर पर जुड़ जाएं वैसे भी CSK के टीम इनके जो काफी experience प्लेयर्स होते हैं वो चाहती है कि इनके साथ ही रहे इनके सा रहना इनसे भी request की है कि अगर यह चाहें तो चैने सुपर किंग्स के टीम में कोच के तौर पर जुड़ सकते हैं और वेन रावो हमें बालिंग कोच के तौर पर और उनके साथ ही माई खसी वल्यवाजी कोच के तौर पर हमें CSK के टीम में नजर आते हैं तो ऐसे में CSK के कि यह अब CSK के टीम में आ जाएं और जो यंग टैलेंट से उनको अपने टैलेंट को डिसकवर करने में चैने सुपर किंग्स की टीम की हेल्प करें तो ऐसे में केल राहूल के बदले भारत के सामने काफी बड़ी प्रॉब्लम आ गई है और यह प्रॉब्लम है विकेट के पर को सेलेक्ट करने को लेकर विकेट कीपिंग के ऑप्शन के लिए भारत के पास वैसे तो एक पर्मनेंट विकेट कीपर का ऑप्शन है जो कि अगर हम विकेट क बाते टीम के सामने काफी बड़ी प्रॉब्लम आ गई है कॉमेंट करके आप लोग बताना आप लोगों के हिसाब से क्यास भारत या फिर इशान किशन वैसे वॉल्टेश शेंपियंशिप के फाइनल में किसे चांस किया जाना चाहिए कौन सा प्लेयर आपको लगता है ऐसा ब के रिगार्डिंग अब एक इन्फर्मेशन निकल कर आई है कि ये कोकिलावियन जो हॉस्पिटल है वहाँ पर अपना इलाज करवाते हुए नजर आ सकते हैं वैसे तो एक से ज्यादा स्टेप में इनका इलाज करवाया जाएगा लेकिन जो इनका सबसे पहला स्टेप है वो कोकिलावियन हॉस्पिटल में आप लोगों को कंड़क्ट होते हुए देखने को मिलेगा इसके साथ ही एक एडिशनल इंफॉर्मेशन ये भी है कि MST उन्हीं डॉक्टर के साथ कॉंटेक्ट में है जिन्होंने रिशाप पंत को ट्वीट किया था रिशाप पंत के unfortunate accident के इपील 2023 में इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था बैटिंग डिपार्टमेंट में इंडियंस की टीम ने बताया था कि जिन भी प्लेयर के उपर इनके द्वारा ट्रस्ट क्यों किया गया था उन्स अब इन्हें काफी कमाल की बलेवाजी की थी लेकिन उनकी जो फिटनेस के इश्यूस हैं और इवान आईपील 2022 में पेईस में भी उन्होंने जितनी भी गेदवाजी की थी उसमें उनकी खासी पिटाई भी हो गई थी नर असल जौफरा आर्चर को कोई भी प्रॉबलम नहीं आ रही थी और ऐसा लग रहा था कि ये जौफरा आ अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करके हमारे चैनल को जरूर कीजिए सब्सक्राइब